कोई शक? मिथुन साहब के इस डायलॉग को आप आजकल थोड़ा अलग ही तरीके से फॉलो कर रहे हैं।
आपका तकिया कलाम बन गया है हर बात पर शक। देखिए, बड़े बुजुर्ग कह गए हैं कि शक की दीमक रिश्तों को खोखला कर देती है।
अगर अपने पार्टनर के किसी बिहेवियर से आपको शक हो रहा है तो बेस्ट रास्ता है कि उनके सामने बैठिए और उन्हें मौका दीजिए कि वो अपने आप को क्लैरिफाई करें।
सीधी बात से बड़ा शक का कोई इलाज नहीं। शक की तलवार को सिर्फ भरोसे की ढाल मात दे सकती है।
अपने भरोसे को मजबूत रखें, शक अपने आप टूटकर बिखर जाएगा।
वैसे आपके कड़वे बोल भी किसी तलवार से कम नहीं होते। जब वो रिश्तों पर वार करते हैं तो रिश्ते भी टूटकर बिखर जाते हैं।
तो प्लीज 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 अपने चिड़चिड़ेपन को दूर रखिए और अपने घायल रिश्ते पर मीठे बोलों का मरहम लगाइए।
ना मैं तुझे सताऊं, ना तुम मुझे सताओ, मैं तुमको समझ जाऊं, तुम मुझको समझ जाओ,
फिर तो जीवन बन जाएगा प्यार का तराना।
इस गाने को अपना मंत्र बना लीजिए, फिर वाकई जिंदगी खुशियों की बहार बन जाएगी।
छोटी छोटी बातों पर होने वाले झगड़े धीरे धीरे रिश्ते को कड़वा बना देते हैं,
और ये तो हमें पक्का मालूम है कि आप मीठे के शौकीन हैं, कड़वाहट के नहीं, है ना?
है ना? लोग कहते हैं झगड़े से प्यार बढ़ता है, लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा बिल्कुल नहीं होता।
झगड़े से प्यार नहीं, डिस्टेंस ही बढ़ता है। वैसे अगर आप अनमेरिड हैं और अपने सोलमेट का इंतजार कर रहे हैं तो इस हफ्ते सोशल मीडिया या ऑनलाइन पोर्टल आपकी अच्छी हेल्प कर सकते हैं।
तो अपना नेट पैक रिचार्ज करवाएं और इस हफ्ते बस स्क्रीन से चिपके रहिए।
मोबाइल महाशय की भक्ति करिए, प्रसाद जरूर मिलेगा।
और हाँ, पार्टनर के बाद आप भी याद रखिएगा, नो शक नो झगड़े, क्योंकि
एक तो कम जिंदगानी, उससे भी कम है जवानी, प्यार दो प्यार लो।
इसलिए प्यार दो प्यार लो।